हेलो बच्चों, आप सबका कक्षा छह और सात गणित विषय की वर्कबुक दो हजार तेईस चौबीस के कार्यपत्रक चौवालीस में हार्दिक स्वागत है। बच्चों, कार्यपत्रक चौवालीस में हम भार की छोटी छोटी इकाइयों के अंतर संबंध की समझ बना पाएंगे। देखो बच्चों, सौ किलोग्राम, सौ किलोग्राम बराबर कितना होता है बच्चों? एक क्विंटल। कितना होता है बच्चों? एक क्विंटल। ठीक है। फिर बच्चों एक हजार ग्राम, एक हजार ग्राम से कितना होता है बच्चों? एक किलोग्राम। कितना होता है? एक किलोग्राम। ठीक है। और बच्चों ये मेन आपकी इकाइयों की जरूरत पड़ेगी बच्चों। ठीक है। एक क्विंटल के अंदर सौ किलो होते हैं और एक किलोग्राम में कितने होते हैं बच्चों? हजार ग्राम होते हैं। ठीक है। और एक ग्राम के अंदर कितने होते हैं? एक ग्राम के अंदर बच्चों सौ क्या होते हैं? मिलीग्राम होते हैं। ठीक है। तो बच्चों देखो, पहला प्रश्न, मिलान कीजिए। क्या करना है बच्चों? मिलान करना है। दो किलोग्राम का मतलब कितना हो गया? दो हजार ग्राम, क्योंकि बच्चों दो गुणा हजार तो कितना हो गया? दो हजार ग्राम। फिर बच्चों सात हजार ग्राम, तो बच्चों सात हजार ग्राम, तो सात हजार में बच्चों हजार का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? सात किलोग्राम। फिर बच्चों तेईस सौ पचास ग्राम, दो हजार तीन सौ पचास ग्राम, मतलब बच्चों दो किलो और तीन सौ पचास ग्राम। आगे बच्चों प्रश्न संख्या दो, हल कीजिए। पहला है चार किलोग्राम, तो बच्चों चार गुणा हजार यानी कि चार हजार ग्राम। अगला छह किलोग्राम यानी छह गुणा हजार कितना हो जाएगा? छह हजार ग्राम। अगला तीन हजार ग्राम यानी बच्चों तीन हजार भाग हजार मतलब कितना हो गया? तीन किलोग्राम। अगला बच्चों चार हजार ग्राम, तो चार हजार बटे में हजार यानी बच्चों चार किलोग्राम। अगला बच्चों पांचवा छब्बीस किलोग्राम और चौदह ग्राम, तो बच्चों छब्बीस किलोग्राम का मतलब कितना हुआ? देखो बच्चों छब्बीस किलोग्राम तो छब्बीस गुणा हजार प्लस चौदह, तो बच्चों छब्बीस हजार और चौदह ग्राम कितना हो जाएगा? छब्बीस हजार चौदह ग्राम। अगला बच्चों छह हजार एक सौ पच्चीस ग्राम, मतलब कितना हुआ बच्चों? छह किलोग्राम और पीछे कितना बचेगा? एक सौ पच्चीस। एक सौ पच्चीस में हजार का भाग देंगे तो एक सौ पच्चीस पॉइंट एक दो पांच किलोग्राम। देखो बच्चों छह हजार का मतलब छह किलो, फिर एक सौ पच्चीस ग्राम, तो एक सौ पच्चीस ग्राम बटे में हजार, तो कितना आ जाएगा? दशमलव एक दो पांच किलोग्राम। ठीक है। आगे बच्चों तीन किलोग्राम, तो तीन गुणा हजार मतलब बच्चों तीन हजार ग्राम। अगला तीन हजार दो सौ पचास ग्राम मतलब बच्चों तीन किलो और दो सौ पचास ग्राम। ठीक है। आगे बच्चों दो क्विंटल यानी बच्चों दो गुणा सौ यानी कि दो सौ किलोग्राम, दो सौ किलोग्राम का मतलब है दो क्विंटल। ठीक है।
अगला बच्चों पाँच सौ किलोग्राम, पाँच सौ किलोग्राम का मतलब कितना है बच्चों? पाँच सौ बटे में सौ यानी कि पांच क्विंटल। ठीक है बच्चों, तो इस तरह हमने कार्यपत्रक चौवालीस के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।